तो दोस्तों देख सकते हैं, एक ये मेरे हाथ में दोस्तों देख सकते हैं, ये टेस्टी लैम्प, ठीक है। इसी के ज़रिए से दोस्तों ये जो रेक्टिफायर है ना, सही है कि ख़राब है, हम कैसे पहचान सकते हैं दोस्तों, ठीक है। सिर्फ दोस्तों एक मिनट में या दो मिनट में हम चेक कर सकते हैं ये टेस्टी लैम्प के ज़रिए से कि रेक्टिफायर सही है कि ख़राब है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ लगा रहता है मैग्नेट कॉइल, मैग्नेट कॉइल सही है कि ख़राब है, यही दोस्तों टेस्टी लैम्प के ज़रिए से हम पहचान सकते हैं, ठीक है। और ये सीडीआई में 12 वोल्ट करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है दोस्तों, यही टेस्टी लैम्प के ज़रिए से हम पहचान सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप नए मैकेनिक भाई हैं तो आपके लिए ये वीडियो एकदम मस्त होने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। और ये वीडियो से कुछ ना कुछ आप सीख पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों चलिए ना देरी करते हुए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो एकदम ध्यान लगा के देखिएगा, आपको काम जरूर आएगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम, हम आपको एकदम यानी कि सिंपल तरीका से, आसान तरीका से हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो दोस्तों देख सकते हैं यह है मैग्नेट कॉइल का सॉकेट दोस्तों, ठीक है। मैग्नेट कॉइल से जितना भी वायर आया है ना दोस्तों, सब यही वायर है, ठीक है। तो ये पूरा वायर में से हमको ढूंढना होगा कि मैग्नेट कॉइल का जो हम लोग लाइटिंग कॉइल और चार्जिंग कॉइल बोलते हैं ना, कौन सा वायर है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए वायरिंग का कलर कोड समझिएगा दोस्तों, मेन फार्मूला होता है वायरिंग का कलर कोड समझना। हर एक बाइक कंपनी का, हर एक मैग्नेट कॉइल का कलर जो होता है ना, यानी कि दोस्तों अलग-अलग होता है, ठीक है। तो ये बजाज कंपनी के पल्सर मोटरसाइकिल है दोस्तों, एक सौ पचास सीसी के। तो इसमें दोस्तों मैग्नेट कॉइल का जो लाइटिंग कॉइल, चार्जिंग कॉइल का जो वायर है ये है दोस्तों, देख सकते हैं ये नीला पे उजला लाइन बना हुआ है, ये दोनों वायर है दोस्तों, ठीक है। तो दोनों वायर यानी कि हमको लेकर चेक करना होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये टेस्टी लैम्प के जरिए से हम चेक कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। देखिए दोस्तों नए मैकेनिक भाई है तो आप दोस्तों ध्यान लगा के देखिएगा, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहला ये जो सॉकेट है ना, रिमूव कर लेना दोस्तों, यानी कि बाहर निकाल लेना। तो इजी है दोस्तों, ये लॉक को ऊपर करेंगे और दोस्तों इधर तानेंगे तो इजी निकल जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों इजीली निकल गया दोस्तों, ठीक है। तो ये दोनों वायर दोस्तों देख सकते हैं, जो नीला पे सफ़ेद लाइन बना हुआ है, देख सकते हैं ये, ये भी सफ़ेद लाइन है, ठीक है। और ये वाला वायर में भी सफ़ेद लाइन बना हुआ है, यानी कि एक ही कलर के दो वायर है दोस्तों। तो इसी में चेक करना है, ठीक है। तो दोस्तों ये टेस्टी लैम्प का देख सकते हैं, ये टेस्टी लैम्प है, ठीक है। तो टेस्टी लैम्प का दो वायर होत-, होता है दोस्तों, तो एक इसमें लगा लेना, ठीक है, एक वायर में देख सकते हैं दोस्तों हम यहाँ लगा लिए इसके साइड में, ठीक है। और एक दोस्तों टेस्टी लैम्प का एक ये वायर दोस्तों यहाँ हम ले लेंगे, देख सकते हैं दोस्तों लगा लिए, ठीक है। अब ये दोस्तों टेस्टी लैम्प अगर दोस्तों किक यूज करने पर या दोस्तों सेल्फ यूज करने पर ये टेस्टी लैम्प जगता है, बलता है, तो उस केस में कंफर्म हो जाइए कि लाइटिंग कॉइल जो है, मैग्नेट कॉइल, वो एकदम प्रॉपर काम कर रहा है, एकदम सही है दोस्तों। ये सटीक तरीका है, सिंपल तरीका है दोस्तों चेक करने का दोस्तों, मल्टीमीटर का कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगा दोस्तों। और ये दोस्तों एकदम प्रॉपर यानी कि रोशनी, रोशनी के साथ ये जगना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों हम किक यूज करेंगे और यहाँ देखिएगा, तो दोस्तों देख सकते हैं किक यूज करने पर ये टेस्टी लैम्प यानी कि रोशनी के साथ ये जग रहा है, ये बल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे ही आप चेक कर सकते हैं। अगर दोस्तों ये अगर नहीं जगता, नहीं बलता, तो उस केस में दोस्तों आप कंफर्म हो जाइए कि आपका बाइक का मैग्नेट कॉइल, जो हम लोग लाइटिंग कॉइल, चार्जिंग कॉइल बोल सकते हैं, यानी कि ख़राब हो चुका है दोस्तों, ठीक है, यानी कि वो ख़त्म हो गया दोस्तों, आप कंफर्म हो जाइए। तो दोस्तों ये हो गया, देख सकते हैं इस प्रकार के लगा लेना, ठीक है। तो दोस्तों चलिए इसका हम सिस्टम आपको बता दिए है अच्छा तरीका से, ठीक है। तो चलिए ये हम निकाल लेते हैं, ठीक है, और फिर से दोस्तों हम सॉकेट को यहाँ लगा लेते हैं दोस्तों। अब दोस्तों ये आर आर यूनिट जो हम लोग रिक्टिफायर बोल सकते हैं आसान भाषा में, ठीक है। तो ये रिक्टिफायर सही है कि ख़राब है दोस्तों, तो रिक्टिफायर का ना हम आउटपुट करंट सिर्फ चेक करेंगे दोस्तों, ठीक है। आउटपुट करंट दोस्तों ये टेस्टी लैम्प के जरिए से हम चेक कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये टेस्टी लैम्प एक बहुत बड़ा दोस्तों मैकेनिक भाई के लिए एक औजार है, ये टूल्स है दोस्तों, ठीक है। इस प्रकार के आप बना लेना दोस्तों, ठीक है। तो मैग्नेट कॉइल के दो दोनों वायर है ना, देखिए यहाँ आया है एसी करंट आता है, देख सकते हैं दोनों जो नीला पे सफ़ेद लाइन बना हुआ है, ये एसी करंट ये रिक्टिफायर में इनपुट घुसता है और एसी को डीसी में कन्वर्ट करके आउटपुट करंट निकालता है, ये यानी कि पूरा का पूरा सफ़ेद कलर के वायर में दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ये चेक करने से पहले दोस्तों यहाँ देखिए एक ये बैटरी के ये प्लस टर्मिनल खोलना पड़ेगा दोस्तों, नहीं तो डायरेक्ट बल जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए ये ये डायरेक्ट कैसे काम करता है तो हम आपको बता देते हैं। देख सकते हैं ये ये टेस्टी लैंप है, ठीक है। और एक दोस्तों ये सफ़ेद वाला वायर जो रिक्टिफायर से आउटपुट करंट आता है, यही हमको चेक करना है। तो यहाँ एक हम लगा लेते हैं टेस्टी लैम्प का एक वायर, और एक वायर दोस्तों हम यहाँ यहाँ हम बड़े अर्थिंग देंगे तो ये डायरेक्ट बल जाएगा, देख सकते हैं। तो इससे हमको पता नहीं चलेगा दोस्तों, ठीक है। इसीलिए दोस्तों ये बैटरी का ये प्लस टर्मिनल खोलना पड़ेगा दोस्तों। तो 10 एम एम की टूल से ये ओपन कर लेना दोस्तों। जैसे ही हम यहाँ ओपन करेंगे, देख सकते हैं ये ओपन कर दिया है। और ओपन करने के बाद दोस्तों जब हम चेक करेंगे तो इसमें करंट नहीं आएगा दोस्तों। देखिए यहाँ लगा दिए उजला वाला वायर में, और यहाँ दोस्तों हम बॉडी से टच करेंगे तो यहाँ ये, ये टेस्टी लैम्प दोस्तों देखिए नहीं जग रहा है, ठीक है। अब दोस्तों किक यूज करने पर ये जगेगा दोस्तों। तो दोस्तों देख सकते हैं, तो दोस्तों देख सकते हैं किक यूज करने पर यह टेस्टी लैम्प जग रहा है दोस्तों। तो दोस्तों इससे हमको ये पता चलता है कि ये जो ये रिक्टिफायर है ना, ये आउटपुट करंट ये उजला वाला वायर में दे रहा है, यानी कि रिक्टिफायर सही है। अगर दोस्तों किक यूज करने पर ये टेस्टी लैम्प अगर नहीं जगता तो उस केस में कंफर्म हो जाइए कि ये जो रिक्टिफायर है ना, ये ख़राब हो चुका है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों अच्छा तरह से समझना और कुछ दिमाग लगाना दोस्तों, बिना दिमाग से वायरिंग में आप एक्सपर्ट नहीं बनेंगे दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों सवाल रह गया 12 वोल्ट करंट हम कैसे चेक कर सकते हैं दोस्तों, ये टेस्टी लैम्प के जरिए से ही हम चेक कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों चलिए इस पर अच्छा तरह से फोकस करिएगा दोस्तों। तो सबसे पहला ना देखिए ये सीडीआई है दोस्तों, ठीक है। करंट की प्रॉब्लम आता है तब दोस्तों चेक करिएगा। ये सीडीआई में 12 वोल्ट करंट इनपुट आता है। तो देखिए दोस्तों इतना सारा वायर है, लेकिन कौन सा वायर में 12 वोल्ट करंट ये सीडीआई में इनपुट आता है ये पहला ढूंढिए और कलर कोड को समझिए। तो हम आपको बता देते हैं दोस्तों इतना सारा वायर है, कंफ्यूज नहीं होना है। सिर्फ 12 वोल्ट करंट कौन वायर में आता है यानी कि वायर को ढूंढिए। तो देखिए इतना सारा वायर में ये वायर है जो सिलेटी पे देख सकते हैं, ये, ये सिलेटी पे लाल लाइन बना हुआ है, यही वाला वायर में 12 वोल्ट करंट आता है सीडीआई में इनपुट, ठीक है। तो समझने का कोशिश करिएगा। और दोस्तों ये टेस्टी लैम्प के जरिए से हम चेक कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। टेस्टी लैम्प के एक जो वायर है ना दोस्तों, हम इसमें यानी कि घुसेड़ देंगे, यानी कि लगा देंगे दोस्तों, माइंड नहीं करिएगा दोस्तों, ठीक है। हम यहाँ लगा दिए, देख सकते हैं। और एक एक टेस्टी लैम्प का एक वायर दोस्तों यहाँ हम बॉडी से टच करेंगे। देखिए दोस्तों बॉडी से टच करने पर ये टेस्टी लैम्प नहीं जगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों अभी चाबी ऑन नहीं किए हैं हम, ठीक है। चलिए हम चाबी को यहाँ दोस्तों हम ऑन करेंगे। चाबी ऑन हो गया है और यहाँ देखिए ये टेस्टी लैम्प नहीं जग रहा है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ देखिए ये किल स्विच अभी ऑफ है, ठीक है। हम किल स्विच को जैसे ही हम ऑन करेंगे, देख सकते हैं हम ऑन किए, ऑन करते ही ये टेस्टी लैम्प जग गया दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों ये किल स्विच हम ऑफ करेंगे, ऑफ करते ही ये टेस्टी लैम्प ऑफ हो गया दोस्तों। जैसे ही हम किल स्विच यहाँ ऑन करेंगे तो ये टेस्टी लैम्प जग गया दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों इससे हमको ये पता चलता है कि दोस्तों किल स्विच के जरिए से ये सीडीआई में 12 वोल्ट करंट इनपुट आता है दोस्तों, ठीक है। अगर ये नहीं जगता दोस्तों तो उस केस में दोस्तों आप कंफर्म हो जाइए कि ये सीडीआई तक इनपुट करंट नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये वाला वायर आप चेक करिएगा, बीच में से कट हो जाता है तो इसमें 12 वोल्ट करंट नहीं आएगा दोस्तों, या दोस्तों किल स्विच में कहीं खराबी होगा अगर करंट की प्रॉब्लम आता है तो दोस्तों ये वाला वायर में 12 वोल्ट करंट चेक करिएगा। इग्निशन स्विच ऑन करके किल स्विच ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों ये टेस्टी लैम्प के जरिए से दोस्तों हम बहुत सारा यानी कि वायरिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं ये टेस्टी लैम्प के जरिए से दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने लायक आपको मिला होगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसा ही किसी हेल्पफुल वीडियो में। Thanks for watching.